Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज बाटा इंडिया के आए हैं क्वार्टर वन के रिजल्ट्स और आप रिजल्ट्स देखेंगे तो आपको दिखेगा लॉस। भाई प्रॉफिट में गिरावट तो छोड़िए, आपको लॉस दिखेगा, वो भी 100 करोड़ का लॉस दिखेगा, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर में कंपनी ने पोस्ट किया था 100 करोड़ का प्रॉफिट। तो 100 करोड़ के प्रॉफिट के अगेंस्ट 100 करोड़ का लॉस पोस्ट किया है कंपनी ने। तो आप समझ सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन और लॉकडाउन का कितना भयंकर असर पड़ा है। कुछ लोगों को लग रहा था कि रिजल्ट बहुत अच्छे आ रहे हैं, कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ा है लॉकडाउन का, लेकिन आप टाइप ऑफ बिजनेस भी तो देखिए भाई, आईटी सेक्टर तो अच्छा करेगा ही, एफएमसीजी सेक्टर तो अच्छा करेगा ही, लेकिन आप टाइप ऑफ बिजनेस भी देखिए भाई, बहुत बड़ा इंपैक्ट आपको नजर आ रहा होगा। अगर बात करें रेवेन्यूज़ की तो आप रेवेन्यूज़ भी देख सकते हैं 85% डाउन है रेवेन्यूज़। पिछले साल सेम क्वार्टर में थे 882 करोड़ और घट करके हो गए हैं 135 करोड़। अब भाई बात करते हैं कंपनी की कमेंट्री की, तो कंपनी की कमेंट्री बाकी कंपनीज जैसी ही है। उन्होंने कहा है कि उन्हें भाई ऑपरेट करने में काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस कर रहे थे लॉकडाउन की वजह से, और क्योंकि लॉकडाउन हटने के बाद भी काफ़ी जगह लॉकडाउन लगा हुआ था और इस वजह से उन्हें काफ़ी दिक्कतें आई। लेकिन दोस्तों इन दिक्कतों के बारे में तो हमें पता है, लेकिन कंपनी उसके लिए क्या कर रही है उसके बारे में हमें जानना जरूरी है। और कंपनी ने बताया ये कि उनके एक्सपेंशन के प्लान्स बहुत अच्छे हैं। उन्होंने अपना डिजिटल प्रेजेंस बढ़ाना शुरू कर दिया है। उन्होंने अभी अपने दो हाइपर लोकल चैनल्स चालू करे हैं जिनका नाम है Bata chat shop for shopping over WhatsApp and Bata stores on wheels mobile kiosks that allow customers to shop at their door step. तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है क्योंकि लोग बाहर निकल के शॉपिंग करना पसंद नहीं कर रहे हैं, अपने घर बैठे बैठे एक बार को कर लेंगे, तो जो कि अच्छा सोचा है कंपनी ने और कंपनी अपना डिजिटल प्रेजेंस बढ़ा रही है और उसके बाद कंपनी स्टोर्स तक पहुंचने की भी पूरी पूरी कोशिश कर रही है। तो दोस्तों रिजल्ट्स तो काफ़ी ज़्यादा खराब हैं और ऐसा एक्सपेक्टेड भी था, लेकिन अगर इसको आप रिलैक्सो से कंपेयर करें, एक बार इसको रिलैक्सो से कंपेयर करते हैं तो रिलैक्सो के कुछ ही दिन पहले क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए थे, तो आप रिलैक्सो में देख सकते हैं कि आपको प्रॉफिट में गिरावट दिखी थी 51% की, लेकिन कोई भी लॉस नहीं दिखा था। प्रॉफिट में कमी दिखी थी लेकिन कोई लॉस नहीं दिखा था और प्रॉफिट घट करके आए थे 24 करोड़। अगर आप सेल्स की बात करेंगे जून में तो सेल्स में गिरावट थी 43% की, तो आप देख सकते हैं कि गिरावटें दिख रही हैं, प्रॉफिट में गिरावट दिख रही है, लेकिन लॉस पोस्ट नहीं किया था रिलैक्सो ने, लेकिन बाटा इंडिया ने लॉस पोस्ट किया है जो कि थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग नजर आ रहा है। लेकिन दोस्तों अगर भाई कंपनी की बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। आप ये देखिए company with no debt, debt free company है। अगर मार्केट कैप की बात करें तो 16,000 करोड़ की मार्केट कैप है। डिविडेंड यील्ड उतनी खास नहीं है, बहुत ही कम है, 0.32% की। अगर इंडस्ट्री की पी देखें तो इंडस्ट्री की पी है 47 और आपको 49 की पी पे मिल रहा है, इंडस्ट्री के आसपास ही मिल रहा है। डिलीवरी भी उतनी खास नहीं हुई है, 22% की डिलीवरी हुई है। अगर बात करें रिटर्न्स की तो एक साल में आपको माइनस टेन परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। अगर आप लो देखेंगे तो 1000 का लो लगाया है और हाई लगाया है 1895 का।
अगर पाँच सालों में देखें तो पाँच साल में आपको अभी भी मल्टी बैगर रिटर्न्स दिखेंगे। 112 परसेंट के रिटर्न्स आपके पैसे को कर दिया है 2.1 टाइम्स और इतना बड़ा फॉल आपको नज़र आ रहा होगा उसके बावजूद। अब दोस्तों देखते हैं इसको चार्ट पे, तो आप एक बार इसका लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखिए और देखिए कि कोविड का कितना बड़ा असर पड़ा है इस पर। लॉन्ग टर्म ट्रेंड बिल्कुल शानदार है। उसके बाद आप इसमें देखिए कोविड का असर कितना बड़ा पड़ा है, ये है 1900 के आसपास और आप देख सकते हैं ये 1000 के आसपास तक गया था जब मार्केट बहुत ज़्यादा गिरी थी और उसके बाद अभी भी आप देख सकते हैं कि ये उसी के आसपास मंडरा रहा है। तो आप ये नहीं कह सकते कि इसमें बहुत ज़्यादा रिकवरी आ गई है, क्योंकि अगर आप मार्केट को देखेंगे तो मार्केट तो अपने हाई के आसपास फिर से वापस चली गई है, 12,000 के आसपास चली गई है, 11,200 चल रही है। तो मार्केट ने तो काफ़ी तेज़ी से रिकवरी दिखा दी है इस तरह से। लेकिन बाटा किस तरह से चल रहा है? बाटा चल रहा है इस तरह से। तो आपको ये समझ आ रहा होगा कि मार्केट ने ऐसे रिजल्ट्स एक्सपेक्ट कर रखे थे, इसीलिए बाटा इंडिया में और रिलैक्सो वगैरह में आपको इतने ज़्यादा रिकवरी नहीं दिखी होगी जितनी कि आपको पूरी की पूरी मार्केट में दिख रही होगी। अगर इसमें आप थोड़ा सा जूम इन करें तो आपको अच्छे से समझ आएगा। ये देखिए इसमें कोई खास रिकवरी नहीं आई है, आप देख सकते हैं, क्योंकि ऐसे रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड थे। तो इसीलिए दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि जो इसके रिजल्ट्स आए हैं काफ़ी ख़राब रिजल्ट्स आए हैं, लेकिन मोर और लेस ये रिजल्ट्स फैक्टर्ड इन नज़र आ रहे हैं। जिस तरह से मार्केट ने रिकवरी दिखा दी है, जिस तरह से बाटा ने उतनी रिकवरी नहीं दिखाई है, और चार्ट को देखते हुए मोर और लेस मुझे लग रहा है कि इसके रिजल्ट्स फैक्टर्ड इन हैं और इसमें बहुत बड़े फॉल के चांसेस तो कम ही नज़र आ रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपको इसमें करना क्या है। तो अगर आप MACD देखेंगे तो आपको MACD से तो न्यूट्रल सिग्नल मिल रहा है। अगर आप RSI की बात करेंगे तो RSI थोड़ी सी वीक है, लेकिन कुछ ज़्यादा वीक नहीं है, पीछे भी उतनी ही वीकनेस बरकरार थी। और अगर आप इसको बॉलिंजर बैंड पे देखेंगे तो बॉलिंजर बैंड के भी लोअर बैंड पे चल रहा है। तो मुझे लगता है दोस्तों अगर आपने इसको खरीद रखा है तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आपने इसको नहीं खरीदा है तो आप खरीदना स्टार्ट कर सकते हैं, ये अपनी बाइंग रेंज के आसपास ही चल रहा है। हमने इसको पहले भी डिस्कस कर रखा है कि इसको 1250 पे लिया जा सकता है। और अगर आपने ऑलरेडी इसको ले लिया था जब हमने डिस्कस किया था 1250 पे, तब आप वेट कर सकते हैं 1200 के लेवल का, तब आप 1200 के जाने का वेट कर सकते हैं। हो सकता है चला जाए, हो सकता है ना भी जाए, लेकिन अगर जाता है तो आप 1200 पे और ऐड कर सकते हैं। और अगर खरीद रखा है तो होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। बहुत ही अच्छा स्टॉक है, क्योंकि जैसे जैसे डिमांड बढ़ेगी भाई बाटा इंडिया की सेल्स भी बढ़ेंगी, बाटा इंडिया की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और इनका बिजनेस भी बढ़ेगा। तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल लिया जा सकता है और किस लेवल पे लेना है ये भी मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। ये मेरी पर्सनल ओपिनियंस हैं दोस्तों, आप चाहें तो मेरे से डिफर कर सकते हैं और मैं आपके ओपिनियंस की रिस्पेक्ट करता हूं। ये मेरे पर्सनल व्यूज़ थे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching guys, I will see you next time.